दोस्तों, किसी भी वेबसाइट को इम्प्रेसिव लुक और यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस प्रोवाइड करने के लिए सबसे जो मेन रोल प्ले करता है वो होता है वेबसाइट का थीम। अगर आपके साइट के ऊपर प्रॉपर थीम नहीं है तो आपकी कंटेंट चाहे जितनी भी बेहतर हो उसे आप बेहतर तरीके से ऑनलाइन प्रेजेंस नहीं दे सकते। वैसे तो मार्केट में आपके पास बहुत सारे ऐसे प्रीमियम थीम्स मिल जाएंगे जिन्हें आप परचेज करके अपनी साइट को एडवांस कस्टमाइजेशन के साथ साथ उसको इम्प्रेसिव लुक और यूज़र फ्रेंडली बना सकते हैं। लेकिन जब बात आती है कि कौन सा हम फ्री थीम यूज़ करें जिसके अकॉर्डिंग हम अपनी वेबसाइट को इम्प्रेसिव भी बना सकें और यूज़र फ्रेंडली भी बना सकें, तो वैसे में आपके पास बहुत ही लिमिटेड ऑप्शन होता है और उन लिमिटेड ऑप्शंस में से मैं आपको आज एक थीम के बारे में बताने वाला हूं। उस थीम को आप अपनी वेबसाइट या ब्लॉग के लिए यूज़ कर सकते हैं और आप भी अपनी वेबसाइट या ब्लॉग को इम्प्रेसिव और यूज़र फ्रेंडली, उसके साथ ही साथ एसईओ फ्रेंडली और एडसेंस फ्रेंडली भी बना सकते हैं। सो विदाउट फर्दर डिले चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं कि किस तरीके से आपने kadence theme को अपनी साइट के ऊपर इंस्टॉल करनी है, उसे एक्टिवेट करनी है और उसके कस्टमाइजेशन को परफॉर्म करनी है। अब दोस्तों, जैसे ही आप अपने वेब होस्टिंग के ऊपर वर्डप्रेस को इंस्टॉल करेंगे, सक्सेसफुली इंस्टॉल होने के बाद आपकी साइट कुछ इस तरीके की शो हो जाएगी, जिसके ऊपर एक बेसिक सा टेम्पलेट लगा हुआ होता है। आप जिस भी होस्टिंग सर्विस प्रोवाइडर से अपनी होस्टिंग परचेज़ करेंगे उसकी रिकमेंडेड यहाँ पे एक टेम्पलेट थीम लगी हुई होती है। अब इसका स्ट्रक्चर आपने तैयार करना है, तो अब स्ट्रक्चर किस तरीके का होनी चाहिए, सबसे पहले तो आपने चूज़ कर लेनी है कि आपको कौन सी टाइप्स की वेबसाइट को डिज़ाइन करनी है, यानी कि आपको ई कॉमर्स की साइट बनानी है, आपको ब्लॉग क्रिएट करनी है या आपको एक सर्विस प्रोवाइडिंग वेबसाइट बनानी है। उसके डिज़ाइन को आपने माइंड में सेट कर लेनी है। अब यहाँ पे ये हो गया kadence theme, जिसे आपने इस वीडियो के अंदर सीखनी है कि कैसे इसे कस्टमाइज़ करेंगे। अब यही एक थीम नहीं है, अगर मैं आपको सिर्फ kadence के बारे में ही बताऊं तो ये आपके साथ नाइंसाफ़ी होगी। इसके साथ ही साथ आप चाहें तो अस्ट्रा को भी यूज़ कर सकते हैं, जनरेट प्रेस को भी यूज़ कर सकते हैं, ओशियन वीपी को भी यूज़ कर सकते हैं। इन सारे थीम्स का भी फ्री वर्जन आपके साइट के ऊपर बहुत बेटर परफॉर्म करेगा। हालांकि अगर kadence का हम देखें तो kadence का डाउनलोड यहाँ पे बहुत कम है, यहाँ पे दो लाख के करीब इसके एक्टिव इंस्टॉल्स हैं। वहीं अगर हम ओशियन वीपी का देखें तो यहाँ पे सात लाख के प्लस इसका एक्टिव इंस्टॉल है। जनरेट प्रेस का यहाँ पे छः लाख प्लस एक्टिव इंस्टॉल्स हैं और अस्ट्रा का तो यहाँ पे one million plus active installs हैं। तो वैसे में यहाँ पे आपको ये सारे थीम्स भी ऑप्शनल हैं, इन थीम्स को भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन kadence को भी आप यहाँ पे नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अब kadence के अंदर यहाँ पे कुछ एडवांस फीचर्स आपको मिल जाएंगे जो कि आपको इन थीम्स के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे। इन थीम्स के अंदर वो एडवांस फीचर आपको प्रीमियम वर्जन के अंदर ही मिलेंगे जो कि आपको kadence फ्री में प्रोवाइड कर देता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे आपको kadence theme को रिकमेंड कर रहा हूँ कि एक बार आप kadence theme को भी यूज़ करके अपनी साइट के ऊपर देख सकते हैं। सो, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हमें क्या करनी है कि kadence theme को पहले अपनी साइट के ऊपर इंस्टॉल करनी है। तो इंस्टॉल करने के लिए आप यहाँ डायरेक्टरी से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि wordpress O के ऊपर आपने आनी है और थीम्स के अंदर आप जाके सर्च करेंगे kadence और इस थीम को आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे और उसे आप अपलोड कर सकते हैं अपनी वर्डप्रेस के ऊपर। इस टॉपिक के ऊपर हमने मल्टीपल्स वीडियोस के अंदर आपको बताई है कि किस तरीके से आपने थीम्स और प्लगइन्स को, उसके जिप फाइल को अपनी साइट के ऊपर अपलोड करनी है। अब हम जाएंगे यहाँ डैशबोर्ड के अंदर, यहाँ अपीयरेंस में जाएंगे, थीम्स, ऐड न्यू थीम, तो यहाँ रिकमेंडेड में ही आपको यहाँ पे मिल जाएगा kadence. अब आपने यहाँ kadence इसको इंस्टॉल कर लेनी है, देन एक्टिवेट कर लेनी है। अब थीम इंस्टॉल और एक्टिवेट होने के बाद आपके सामने इंस्टॉल kadence starter template, इसका आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब इसे आपने क्यों इंस्टॉल करनी है, तो जब आप इसको इंस्टॉल नहीं करेंगे तो ये थीम प्रॉपरली आपके साइट के ऊपर वर्क नहीं करेगा, इसलिए इस स्टार्टर टेम्पलेट्स को आपने इंस्टॉल करना ज़रूरी है। इसके अंदर कुछ एसेंशियल्स प्लगइन्स भी हैं जिनका यूज़ करके आप इस थीम को प्रॉपरली ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं, इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे इंस्टॉल kadence starter templates इसके ऊपर क्लिक करनी है। नेक्स्ट अब आपने यहाँ से अपनी थीम को, अपनी टेम्पलेट को सिलेक्ट कर लेनी है कि कौन सा टेम्पलेट आप अपनी साइट के ऊपर यूज़ करना चाहते हैं। जैसे कि अगर आपका ई कॉमर्स का साइट है, ऑनलाइन स्टोर है, तो आप इस थीम को यूज़ कर सकते हैं, इस टेम्पलेट को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका फ्रीलांस सर्विसेज वेब प्रोवाइड कर रहे हैं तो आप इस टेम्पलेट को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन कोर्सेज वगैरह सेल कर रहे हैं तो आप इस थीम को यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पे इसको फ़िल्टर आउट भी कर सकते हैं, जैसे कि ये गुटनबर्ग एडिटर के ऊपर हो गया और यहाँ पे आप एलिमेंटर के ऊपर करेंगे तो जो भी एलिमेंटर कस्टमाइजेबल यहाँ पे टेम्पलेट्स होंगे वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एलिमेंटर के अंदर भी आपको काफ़ी सारे ऐसे टेम्पलेट्स मिल जा रहे हैं। इन टेम्पलेट्स को आप एलिमेंटर के मदद से भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ओके, तो अब यहाँ से आपने पहले टेम्पलेट को चूज़ कर लेनी है। तो हम जैसे यहाँ पे एक सर्विस वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो हम इस टेम्पलेट को चूज़ कर लेंगे। अब यहाँ पे आपने चूज़ करनी है फुल साइट, यानी कि फुल साइट के डेमो डेटा को आप इंपोर्ट करना चाहते हैं। ओके, तो यहाँ फुल साइट इसके ऊपर हमने क्लिक करेंगे और यहाँ delete previously imported post and images इसके ऊपर हम टिक कर देंगे ताकि जो भी प्रीवियसली इंपोर्टेड पोस्ट हो, इमेजेस हो, वो पहले डिलीट हो जाए, उसके बाद यहाँ पे ये टेम्पलेट इंपोर्ट हो। ओके, अब जैसे कि यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ रहा है कि इस टेम्पलेट को यूज़ करने के लिए एक प्रीमियम प्लगइन्स चाहिए लर्न डैश, जिसके ऊपर आप इस टेम्पलेट को ईजिली और भी बेहतर तरीके से ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं, इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, skip and import with partial content, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे, यानी कि जो थे उस प्लगइन से रिलेटेड जो भी कस्टमाइजेशन है उसको हम स्किप कर देंगे। तो अभी जो भी यहाँ पे रिक्वायर्ड प्लगइन्स हैं वो डाउनलोड होंगे, इंस्टॉल होंगे और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारा जो भी डेमो डेटा होगा वो हमारी साइट के ऊपर इंपोर्ट हो जाएगा और उसके अकॉर्डिंग हमारी साइट कन्वर्ट हो जाएगी। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी साइट के ऊपर यहाँ पे डेमो डेटा इंपोर्ट हो चुका है। अब हमें यहाँ फिनिश्ड व्यू योर साइट इसके ऊपर क्लिक करके अपनी साइट का एक बार व्यू देख लेना है। ओके, तो देखिए कुछ इस तरीके से अब हमारा साइट पूरा चेंज हो चुका है। अब हमें क्या करनी है कि अपनी साइट की कस्टमाइजेशन करनी है। अब देखिए किसी भी थीम की जो सबसे स्पेशलिटीज़ होती है वो होती है कि आप उसके फुटर को चेंज कर पाते हैं, यानी स्पेशली जब आप फ्री थीम्स वगैरह यूज़ करते हैं, टेम्पलेट यूज़ करते हैं, तो उसके अंदर आपको ये फीचर नहीं मिलेगा जहाँ से आप इसके कॉपीराइट के सेक्शन को यहाँ से रिमूव कर सकें, यानी कि इसके अंदर कस्टमाइज़ कर सकें। लेकिन जो थीम्स हमने आपको बताई कि जैसे कि ये kadence हो गया, ओशियन वीपी हो गया, जनरेट प्रेस हो गया, अस्ट्रा हो गया, इन सारे थीम्स के अंदर आपको ये फीचर मिलेगा कि आप इसके कॉपीराइट सेक्शन को रिमूव कर सकते हैं, इसको आप एडिट कर सकते हैं। उसके साथ ही साथ आप यहाँ पे फुटर में जो भी मेन्यू सेक्शंस हैं, इन सेक्शंस को आप इजीली इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं और हेडर के सेक्शन को भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और इसके साथ आपको ये फीचर भी मिलेगा कि आप एलिमेंटर के अंदर भी जा कर के इसके हेडर फुटर को कस्टमाइज़ कर पाएंगे। तो अब हमें इसकी कस्टमाइजेशन सीखनी है, तो उसके लिए हमें यहाँ कस्टमाइज़ इसके ऊपर क्लिक करनी है और इसके कस्टमाइज़र में हमें इंटर कर जानी है। तो अभी हम आ गए हैं इसके कस्टमाइज़र के अंदर। अब हमने यहाँ ऊपर से इसके सभी ऑप्शंस को जाननी है कि किस ऑप्शन से आप कौन-कौन सी कस्टमाइजेशन को परफॉर्म कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बता दूँ कि ये होता है हेडर और ये होता है फुटर। इसे आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको जो यहाँ पे फॉन्ट्स वगैरह दिख रहे हैं, बैकग्राउंड्स का कलर दिख रहा है, थीम के बैकग्राउंड का, मैं इसके बैकग्राउंड का बात नहीं कर रहा हूँ, ये पेज का यहाँ पे सेक्शन हो गया। थीम के बैकग्राउंड आप चेंज कर सकते हैं, उसके कलर को चेंज कर सकते हैं। इसके आप यहाँ से मेन्यूज नेविगेशन को चेंज कर सकते हैं, ये बटन्स को चेंज कर सकते हैं, लोगो और टाइटल को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। बाकी इसके अंदर कस्टमाइज़ करने के लिए ये आपको पेज कस्टमाइज़र के अंदर जाना होगा, जिसके लिए आप एलिमेंटर का यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि ये एलिमेंटर फ्रेंडली थीम है तो आप एलिमेंटर की मदद से ये कस्टमाइजेशन यानी कि अपनी पेज कस्टमाइजेशन को कर सकते हैं और कस्टम पेज भी आप क्रिएट कर सकते हैं। ओके, अब हम यहाँ सबसे पहले कलर्स के अंदर जाएंगे। तो कलर्स के अंदर आपको कलर्स, बटन्स और टाइपोग्राफी ये तीन ऑप्शन मिलेंगे। अब कलर्स को आपने अगेन ओपन करनी है। अब यहाँ सबसे पहले आपको ग्लोबल प्लेट का ऑप्शन मिलेगा। अब ग्लोबल प्लेट के अंदर आपका जो ये लोगो है, ये बटन हो गया कॉल टू एक्शन बटन, इसके कलर को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके साथ ही साथ आपको यहाँ पे तीन प्लेट मिल जाएंगे जिसके अकॉर्डिंग आप अपनी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। ये हो गया सेकेंड प्लेट, ये हो गया थर्ड प्लेट। इस तरह से आपने देख लेनी है कि कौन सा बेस्ट आपके लिए रहेगा, उसे आपने पिक कर लेनी है। अब जैसे कि इसके अंदर आपको और भी कस्टमाइजेशन करनी है, यानी कि इसके कलर को अपने अकॉर्डिंग आप चेंज करना चाहते हैं, तो आपने यहाँ पे क्लिक करनी है और यहाँ पे कलर प्लेट के कलर को आपने चूज़ कर लेनी है। जैसे कि हम ये कलर रखना चाहते हैं, ये रेड ले लेते हैं, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ये कलर यहाँ पे चेंज हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे साइट बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप अपनी साइट के बैकग्राउंड के कलर को चेंज कर सकते हैं।
अब यहाँ पे आपको एक और भी फीचर मिलता है कि आप डिवाइस के अकॉर्डिंग भी ये सारे कलर्स चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आपको साइट का background चेंज करना हो तो डेस्कटॉप पे आपको कौन सी कलर रखनी है, टैब पे आपको कौन सी रखनी है और मोबाइल डिवाइस पे आप कौन से कलर रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग भी चेंज कर सकते हैं। कंटेंट के background को भी आप उसी तरह से चेंज कर सकते हैं और यहाँ टाइटल एबव कंटेंट का जो background होता है उसके कलर को भी आप यहाँ डिवाइस के अकॉर्डिंग भी चेंज कर सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पे title above content overlay colour, यानी कि टाइटल के ऊपर का जो सेक्शन होता है उसके कलर को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो उसके कलर को आप चेंज कर सकते हैं। हम यहाँ पे उसको ट्रांसपेरेंट ही रहने देते हैं ताकि जो भी हमारे background का कलर हो उसी के कलर का वो मैच हो जाए। उसके बाद यहाँ पे आपको कंटेंट लिंक, अब कंटेंट लिंक को आपको किस तरीके से रखनी है कि अंडरलाइन रखनी है, हाईलाइटेड अंडरलाइन रखनी है, no underline, background on hover, जैसे कि background उसके ऊपर आपका माउस पॉइंटर जाए तो उसका कलर चेंज हो जाए, ऑफसेट background, इस तरह से आप इसे चूज़ करके चेंज कर सकते हैं। अब ये लिंक स्टाइल क्या होता है, तो लिंक स्टाइल जैसे कि आप अपने कंटेंट के अंदर कोई भी इनर लिंक या आउटर लिंक डालते हैं तो उसका कलर एक अलग ही दिखना चाहिए ताकि किसी भी ऑडियंस को या किसी भी यूज़र को पता चल जाए कि हाँ इसके अंदर लिंक इंक्लूड है। उसके कलर को आप क्या रखना चाहते हैं तो आप उसका कलर भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ओके, अब इसके बाद हम आ जाएंगे यहाँ बटन्स के अंदर। अब यहाँ बटन्स के अंदर टेक्स्ट कलर, उसके कलर को चेंज करनी है। जैसे कि यहाँ बटन्स के अंदर आप देख रहे हैं कि अभी ये यहाँ पे ब्लैक है तो ये ब्लैक है। अब इसका हावर कलर क्या है, तो हावर कलर इसका रेड है। जैसे कि हम यहाँ पे ले जा रहे हैं तो ये हावर यहाँ पे चेंज हो जा रहा है इसके background. हम यहाँ पे चेंज करते हैं, इसको कर देते हैं हम वाइट। टेक्स्ट का कलर हमारा हो गया वाइट और background कलर को हम यहाँ से चेंज करेंगे। फिर हावर के background कलर को हम यहाँ से चेंज करेंगे तो अब देखिए हम अपने बटन के ऊपर जब माउस पॉइंटर ले जा रहे हैं तो यहाँ पे इसका हावर कलर भी चेंज हो जा रहा है। ओके, उसके बाद बॉर्डर का भी कलर यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे बॉर्डर लगा सकते हैं। उसके कलर को बॉर्डर रेडियस आपको लगानी है तो आप यहाँ से बॉर्डर के अंदर रेडियस लगा सकते हैं। इसकी फ़ॉन्ट आपने चेंज करनी है तो आप यहाँ से फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट का साइज़ चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे पैडिंग का भी ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ से पैडिंग आपको ज़्यादा करनी है, कम करनी है, ऊपर में आपको ज़्यादा ले जानी है, स्पेस करनी है या नीचे में आपको करनी है, वो आप यहाँ से साइड में, राइट में, लेफ़्ट में वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर पाएंगे। उसके साथ बटन का शेडो जो होगा उसके शेडो को आप यहाँ से मैनेज कर पाएंगे। इंसेट आउटसेट आपको इसको मैनेज करनी है वो आप यहाँ से कर पाएंगे। बटन का हावर स्टेट शेडो, यानी कि जब आप इसके ऊपर माउस पॉइंटर ले जाते हैं तो उसके भी हावर को आप उसके शेडो को चेंज करना चाहते हैं, उसको कस्टमाइज़ करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर पाएंगे। ओके, अब हम आ जाएंगे यहाँ टाइपोग्राफी के अंदर। तो टाइपोग्राफी के अंदर आपको ये हो गया बेस फॉन्ट, यानी कि जो भी आप पेजेस क्रिएट करेंगे, जो भी नए ब्लॉग्स आप क्रिएट करेंगे, उसका बेस फॉन्ट जो होगा वो ये होगा। आई बी एम प्लेक्स सेंस ये होगा, उसकी रेगुलर स्टाइल ये होगी, रेगुलर उसका साइज़ ये होगा। अब आप इसकी बेस फॉन्ट को चेंज करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। ओके, उसके बाद से आप यहाँ पे हेडिंग्स के अकॉर्डिंग भी चेंज कर सकते हैं कि आपका मेन हेडिंग क्या होगा, एच वन का हेडिंग का क्या होगा फॉन्ट, एच टू का, एच थ्री का, इस तरीके से आप यहाँ पे चेंज कर पाएंगे। ब्रीड कम्स का आप यहाँ पे फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से कर पाएंगे। इनेबल फॉन्ट स्मूथिंग आप यहाँ से उसे भी कर सकते हैं। उसके साथ ही साथ आप यहाँ पे गूगल फॉन्ट्स का भी यूज़ कर पाएंगे, जो कि आपको बाकी थीम्स के अंदर फ्री वर्जन में ये फीचर देखने को नहीं मिलता है। अब हम यहाँ बैक हो जाते हैं, हम इसे कर देते हैं पब्लिश। उसके बाद नेक्स्ट हमें यहाँ जानी है हेडर के अंदर। हेडर के अंदर आपको ये सारे फीचर्स मिलेंगे, जैसे कि ये हो गया हेडर और ये हो गया हमारा footer. ओके, तो हेडर के अंदर पहले हम कस्टमाइजेशन जान लेते हैं कि कौन-कौन सा फीचर आपको मिलता है इसके अंदर, जिसके अकॉर्डिंग आप अपनी साइट को कस्टमाइज़ कर पाएंगे। तो सबसे पहले हेडर में आपको यहाँ पे लोगो, प्राइमरी नेविगेशन और बटन्स दिख रहे होंगे, यानी कि तीन फीचर यहाँ पे लगे हुए हैं। ये हो गया हमारा लोगो, ये हो गया हमारा नेविगेशन सिस्टम और ये हो गया हमारा कॉल टू एक्शन बटन। अब इसके साथ ही साथ यहाँ पे और भी कुछ आइटम्स हैं जिन्हें आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि तीन कॉलम्स यहाँ पे बने हुए हैं। ओके, तीन कॉलम्स के अंदर यहाँ पे आप रॉज भी देख रहे होंगे कि इसके अंदर तीन तीन रॉज हैं। आप इन रॉज को आप यहाँ पे इसके अंदर फीचर्स को ऐड कर सकते हैं, विजेट को ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आप चाहें तो डिवाइस के अकॉर्डिंग भी आप इसे चेंज कर पाएंगे। जैसे कि अभी जो प्रीव्यू हम यहाँ पे देख पा रहे हैं ये डेस्कटॉप डिवाइस का प्रीव्यू है। अगर हम इसे मोबाइल डिवाइस के अकॉर्डिंग चेंज करना चाहें तो हम चेंज कर सकते हैं। जैसे कि हमारी मोबाइल डिवाइस के ऊपर हमारी साइट कुछ इस तरीके की शो होगी। अगर हमें यहाँ पे डिवाइस के अकॉर्डिंग चेंज करनी है, जैसे कि हमें यहाँ पे लोगो इसकी साइज़ को चेंज करनी है तो हम यहाँ से चेंज कर पाएंगे। हम यहाँ जाएंगे लोगो के अंदर और यहाँ इसकी सेटिंग्स को हम ओपन करेंगे। इसके लोगो के विड्थ को हम यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ओके, इसे हम चाहें लोगो को चेंज करना तो हम यहाँ से चेंज लोगो इसे चेंज कर सकते हैं। हम इसे रिमूव करना चाहें तो इसे हम यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप मोबाइल डिवाइस के लिए कोई अदर लोगो यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इस ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे और इसके अंदर आप मोबाइल डिवाइस के लिए एक अलग लोगो चेंज कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ से इस इमेज को ले लेते हैं तो मोबाइल के अंदर हमारा कुछ अलग लोगो दिखेगा। जब हम उसको डेस्कटॉप के ऊपर देखेंगे तो हमारा अलग लोगो दिखेगा। हमने यहाँ पे लोगो को रिमूव किया हुआ है तो हम यहाँ से डेस्कटॉप के लिए एक अलग लोगो चूज़ कर लेते हैं। ओके, इस ऑप्शन को आपने टिक करनी होगी तो जाके आपका अलग अलग लोगो शो होगा।
ये हो गया हमारे डेस्कटॉप का लोगो और ये हो गया हमारे मोबाइल फ़ोन का लोगो। इस तरीके से आप इसे कस्टमाइज़ कर पाएंगे। इसके अलावा आप चाहते हैं कि लोगो और टाइटल भी शो हो तो आप यहाँ से लोगो एंड टाइटल इस ऑप्शन को टिक कर देंगे तो लोगो के साथ साथ आपका टाइटल भी शो होगा। तो अभी हमने यहाँ पे कोई भी लोगो नहीं लगाया हुआ है तो हमारा यहाँ पे टाइटल ही शो हो रहा है। अब यहाँ पे आप टाइटल के स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपका यहाँ पे पहले में टाइटल हो, उसके बाद आपका लोगो शो हो, ऊपर में आपका लोगो हो, नीचे आपका टाइटल शो हो। इस तरीके से आप इसके स्टाइल को भी चेंज कर पाएंगे। उसके साथ आपको यहाँ पे एक और फीचर मिलता है, logo title and tag line. अब ये टैग लाइन क्या होता है, तो आप अपनी वेबसाइट का कोई भी एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन जो लिखते हैं, यानी कि टैग लाइन, जैसे कि हमारा हो गया डीजी वेब सॉल्यूशन, तो ऑल साइट, तो हम यहाँ पे टाइटल डाल देंगे कि all types of website designing. Okay, तो ये हो गया हमारा टैग लाइन। तो ये टैग लाइन भी शो होगा, जैसे कि हम यहाँ पे लिख देते हैं। और अब हम यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं logo title and tag line, तो हमारा टैग लाइन भी इसके नीचे शो होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइट आइकॉन का। अब ये साइट आइकॉन क्या होता है, तो ऊपर में जब यहाँ देखेंगे तो ये साइट आइकॉन यहाँ पे शो होता है। तो अब साइट आइकॉन के लिए आप यहाँ पे स्क्वायर में यानी कि 512 पिक्सल बाई 512 पिक्सल का कोई भी इमेज यूज़ कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ पे पेज ओपन करेंगे तो ऊपर में यहाँ पे साइट आइकॉन शो होता है। ये 100 बाई 100 का ही है, लेकिन हम इसको यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे ऊपर में हमारा यहाँ पे साइट आइकॉन शो हो रहा है। इस तरीके से आपका साइट आइकॉन शो होगा। अब हम आ जाते हैं इसके यहाँ कस्टमाइज़र के अंदर, जहाँ से हम फीचर्स विडजेट को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे दिख रहा होगा कि सेकेंड कॉलम के अंदर यहाँ पे लोगो लगा हुआ है, जिसके फर्स्ट रो में, और सेकेंड रो में यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, कोई भी विडजेट नहीं है। और थर्ड रो के अंदर यहाँ पे नेविगेशन सिस्टम और कॉल टू एक्शन बटन लगा हुआ है। जैसे कि अब हमें यहाँ इसको ड्रैग करके सेकेंड रो के अंदर लानी है तो हम यहाँ से सेकेंड रो के अंदर लाएंगे तो ये बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा। हमें इसको अगर उठा के यहाँ लानी है तो वो भी हम ला सकते हैं। जैसे कि हम बटन को यहाँ पे लेके आ जाएंगे तो बटन हमारा यहाँ पे आ जाएगा, कॉल टू एक्शन बटन। इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं। अब ऊपर में मान लीजिए कि हमें सोशल मीडिया का लिंक्स वगैरह देना है तो वो कैसे हम देंगे, तो उसके लिए आप इस रोज़ के अंदर इसके प्लस आइकन पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप चूज़ कर लेंगे सोशल, तो यहाँ पे आपका सोशल मीडिया का लिंक्स वगैरह ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पे भी हम चूज़ कर लेते हैं, एच टी एम एल में हम जाएंगे और एच टी एम एल के अंदर हम यहाँ पे एडिट के ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पे कोई मैसेज वगैरह जैसे कि डालनी है तो हम यहाँ पे डाल सकते हैं, या कोई इमेज लगानी है तो वो हम यहाँ से लगा सकते हैं। हम यहाँ से डिज़ाइन को भी चेंज कर सकते हैं। अब जैसे कि हम यहाँ पे कोई प्रमोशनल मैसेज डाल देते हैं।
तो ये हमारा प्रमोशनल मैसेज यहाँ पे हो गया। इसके टेक्स्ट को हम एडिट करना चाहें तो हम इसके टेक्स्ट को यहाँ से बोल्ड कर देंगे। इसके डिज़ाइन के अंदर हम आएंगे और इसके डिज़ाइन को भी हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके कलर को हम यहाँ से रेड कर देंगे ताकि ये कैशी लगे और किसी भी यूज़र को ये आसानी से दिख जाए। इसके background को भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे क्लिक किया, इसके background कलर को हम यहाँ से चेंज करेंगे। इस तरह से आप background को चेंज कर लेंगे। बॉर्डर पैडिंग आपको लगानी है तो आप यहाँ से बॉर्डर पैडिंग भी लगा सकते हैं। अब इसे भी आप यहाँ पे डिवाइस के अकॉर्डिंग चेंज कर पाएंगे, कस्टमाइज़ कर पाएंगे। तो ये सारे फीचर्स आपको इस थीम के अंदर मिलने वाले हैं। ओके, अब हम यहाँ पे वापस से आ जाते हैं। अब इसके अलावा हमें कुछ और भी फीचर्स लगाने हैं, विजेट लगाने हैं तो हम यहाँ पे लगा सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ प्लस के ऊपर क्लिक करेंगे, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ दिक्कत है कि प्रीमियम के अंदर आपको बहुत सारे विजेट का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन फ्री वर्जन के अंदर आपको बहुत सारे विजेट ऐड करने का फीचर नहीं मिलेगा। ठीक है, एक बार आपने जो विजेट यहाँ पे यूज़ कर लिया एक कॉलम के अंदर, वो दोबारा आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। जैसे कि हमने यहाँ पे एच टी एम एल को यूज़ कर लिया और सोशल को यूज़ कर लिया, तो अब हमारे पास यहाँ पे दो ही विजेट बचेंगे, यानी कि हम सेकेंडरी नेविगेशन लगा सकते हैं या हम सर्च का विजेट लगा सकते हैं। तो ये दो विजेट यहाँ पे काफ़ी हैं, इन्हीं दो विजेट को हम यहाँ पे रहने देते हैं। अब हम आ जाएंगे यहाँ थर्ड कॉलम के अंदर, यानी कि तीसरे कॉलम के अंदर। तो तीसरे कॉलम के अंदर भी इसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे पिक करनी होगी कि कौन सा हम यहाँ पे विजेट ऐड करना चाहते हैं, उसे हम यहाँ पे ऐड कर पाएंगे। अब हम आ जाएंगे फुटर के अंदर। तो फुटर के अंदर भी आप देख पा रहे होंगे कि फुटर के अंदर भी आप कुछ इसी तरीके से विजेट्स वगैरह को लगा सकते हैं। जैसे कि ये विजेट हो गया, इस विजेट के अंदर यहाँ पे क्या है, यहाँ भी चार विजेट आपको मिल रहे हैं। तो यहाँ फर्स्ट विजेट के अंदर हम इसकी एडिट यानी कि पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें इमेजेस लगाने का एक फीचर मिल जाएगा और यहाँ पे हम अपनी टेक्स्ट वगैरह को लगा सकते हैं जो कि एच टी एम एल टेक्स्ट है, हम इसे यहाँ पे लगा सकते हैं। इसके अलावा और भी टेक्स्ट हमें ऐड करनी है तो वो हम यहाँ से ऐड कर पाएंगे। ओके, यहाँ पे हमें नेविगेशन सिस्टम लगानी है तो हम यहाँ पे नेविगेशन सिस्टम लगा देंगे। ये नेविगेशन सिस्टम ऑलरेडी लगा हुआ है। हमें मेन्यू चेंज करनी है तो हम यहाँ से मेन्यू को चेंज कर पाएंगे, जैसे कि हम यहाँ पे प्राइमरी मेन्यू कर देते हैं। यहाँ रिसोर्सेज इसके टाइटल को चेंज करनी है तो हम यहाँ से इसके टाइटल को भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद जो सबसे मेन चीज़ यहाँ पे बचता है कि ये कॉपीराइट फुटर को यहाँ पे चेंज करना, तो हमें यहाँ सेटिंग में आनी है और यहाँ से हमने इसको चेंज कर देनी है, यानी कि थीम क्रेडिट जो है इसे हमने रिमूव कर देनी है। तो अब हमारी थीम का क्रेडिट रिमूव हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे थीम का क्रेडिट यहाँ पे रिमूव हो चुका है। अब यहाँ पे हमारा साइट का ही क्रेडिट है। अब हम यहाँ आ जाएंगे जनरल के अंदर। अब जनरल के अंदर आपको ये सारे फीचर्स मिलेंगे, जैसे कि हमें लेआउट को चेंज करनी है तो अभी हमारा लेआउट है 1290 पिक्सल पे, हमें इसके लेआउट को चेंज करनी है तो हम इसके लेआउट को चेंज कर लेंगे, अदरवाइज़ हम इसको यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट रहने देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे content left right edge spacing इसे आपने यहाँ पे चेंज करनी है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद आपको यहाँ पे content top and bottom spacing, इसे आप यहाँ पे इंक्रीज डिक्रीज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट रहने दें। सिंगल पोस्ट के लिए भी आपको यहाँ पे चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा, इसे भी आप बाय डिफ़ॉल्ट रहने दें ताकि जिस तरीके से थीम आपके साइट के ऊपर इंस्टॉल हुआ है, इंपोर्ट हुआ है, प्रॉपरली वो उसी तरीके से वर्क कर सके। उसके बाद हम यहाँ साइड बार के अंदर आ जाएंगे। साइड बार के अंदर भी आपको कुछ इसी तरीके का लेआउट चेंज करने का फीचर मिलेगा, जैसे कि आप साइड बार के विड्थ को कितना रखना चाहते हैं, उसकी विजेट स्पेसिंग क्या होगी, कि साइड बार में जो भी विजेट लगाते हैं कि ऊपर में आपने लगा दिया कि रिसेंट पोस्ट, उसके बाद रिसेंट comment, तो उसके अंदर कितना स्पेस होना चाहिए वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे रख सकते हैं। उससे अगर आप स्टिकी बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ से स्टिकी भी कर सकते हैं, इसे हम इनेबल कर देंगे तो जो भी विजेट होगा साइड बार में वो स्टिकी होगा, जब हम उसे स्क्रॉल करेंगे तो उसी के अकॉर्डिंग वो काम करेगा। अब नेक्स्ट हमें इमेजेस के अंदर आनी है, तो इमेजेस के अंदर अगर आप बॉर्डर रेडियस वगैरह लगाना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। स्क्रॉल टू टॉप, इसे हम यहाँ पे इनेबल कर देंगे ताकि जब हम नीचे इसको स्क्रॉल करेंगे तो हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, हम इस पर क्लिक करेंगे तो हम सीधे चले आएंगे टॉप के ऊपर। इसको आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं, इसके आइकन साइज़ को भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, इसे अलाइन कर सकते हैं कि राइट में रखनी है या लेफ्ट में, तो ये सबसे बेटर राइट में ही रहता है, आप इसे राइट में ही रहने दें। इसकी ऑफसेट ऑनसेट इफेक्ट को भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, विजिबिलिटी को भी आप यहाँ पे रख सकते हैं, जैसे कि मोबाइल डिवाइस के ऊपर आपको ये ऑप्शन रखनी है या नहीं और डेस्कटॉप के ऊपर रखनी है या नहीं, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे चूज़ करके अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे 404 पेज लेआउट का ऑप्शन मिलेगा कि 404 पेज यानी कि not found page का अगर लेआउट हो तो उसे हम कैसा रखना चाहते हैं, तो हम यहाँ से चूज़ कर लेंगे उसके लेआउट को। बाय डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ पे वही रहने देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे कमेंट्स के अंदर ये दो ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि move comments input above comment list, यानी कि जो भी कमेंट्स आपके ब्लॉग के ऊपर की गई हैं उसके ऊपर आप रखना चाहते हैं comment इनपुट लिस्ट को, तो आप इसे यहाँ पे इनेबल कर देंगे। तो इसे बाय डिफ़ॉल्ट आपने इनेबल करनी है। उसके बाद remove comments website field, comment के अंदर जो वेबसाइट का फील्ड होता है यानी कि आपका वेबसाइट क्या है वो फिल करने का जो ऑप्शन रहता है उसे आप यहाँ पे रिमूव करना चाहते हैं उस फील्ड को, तो आपने यहाँ से इसको इनेबल कर देनी है। उसके बाद यहाँ ब्रीड कॉम्स का एक फीचर मिलेगा। ब्रीड कॉम्स के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट आप इसे रहने दें ताकि जो थीम का ब्रीड कॉम्स का जो फीचर है वो उसी के अकॉर्डिंग आपका ब्रीड कॉम्स क्रिएट हो जाए। उसके बाद हमें यहाँ पे सोशल लिंक्स का ऑप्शन मिलेगा। अब सोशल लिंक्स के अंदर जो भी सोशल मीडिया आपने यहाँ पे ऐड की है उसके लिंक्स को आपने यहाँ पे डाल देनी है। जैसे कि Facebook हो गया तो आप यहाँ पे Facebook पेज का यूआरएल दे देंगे, ट्विटर का यूआरएल आप यहाँ पे दे देंगे, Instagram का, यूट्यूब का। उसी तरीके से जो भी सोशल मीडिया आप यहाँ पे रखना चाहते हैं आप उसे यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। हाँ, एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे बताना भूल गया कि आप यहाँ पे इसे चेंज करना चाहते हैं तो वो भी चेंज कर सकते हैं। हम यहाँ पेंसिल के ऊपर क्लिक करेंगे और सोशल मीडिया इसके सेटिंग्स में हम जाएंगे और यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। जैसे कि हमें यहाँ पे Facebook नहीं रखनी है तो हम यहाँ से Facebook को रिमूव कर देंगे। हमें यहाँ पे यूट्यूब रखनी है तो हम यहाँ से ले लेंगे यूट्यूब।
इसको हम ड्रैग करके कर देंगे ऊपर। इसके आइटम स्पेसिंग हम यहाँ से बढ़ा सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके साथ ही हमें अगर इसके लेबल को भी रखनी है तो हम यहाँ से लेबल को ऑन कर सकते हैं। जैसे कि यूट्यूब के ऊपर यूट्यूब लिखा हुआ है, Instagram के ऊपर Instagram लिखा हुआ है, इस तरीके से हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ से डिज़ाइन को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि इसका आउटलाइन क्या हो, इसकी साइज़ क्या हो, वो हम यहाँ से चेंज कर लेंगे। हम यहाँ पे यूज़ ब्रांड कलर, यानी कि जो ब्रांड का कलर है वो हम रखना चाहते हैं, हम यहाँ यस कर देंगे तो यूट्यूब में यूट्यूब का कलर हो जाएगा, ट्विटर में ट्विटर का कलर हो जाएगा। उसके बाद हम आ जाएंगे यहाँ परफॉर्मेंस के अंदर। तो परफॉर्मेंस के अंदर भी बाय डिफ़ॉल्ट आपने रहने देनी है, इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करनी है। अब हम यहाँ आ जाएंगे पोस्ट और पेज के लेआउट को चूज़ करेंगे। अब यहाँ पेज लेआउट के अंदर आप अपने पेजेस के लेआउट को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे इन कंटेंट है और एबव कंटेंट है, इसे आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टाइल कंटेनर विथ का भी ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि स्टैंडर्ड रखना चाहते हैं, फुल विथ रखना चाहते हैं, कंटेंट रखना चाहते हैं। मीन्स कि जो भी आपके पेज के ऊपर कंटेंट होगा वो स्टैंडर्ड मोड में होगा या फुल विथ में, यानी कि पूरे पेज के ऊपर, पूरी स्क्रीन के ऊपर वो कंटेंट शो करेगा, या आप उसे कंटेंट रखना चाहते हैं, यानी कि बॉक्स के अंदर रखना चाहते हैं, उसे आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। पेज की टाइटल की अलाइनमेंट को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, उसे आपने लेफ़्ट लाइन रखनी है, सेंटर रखनी है या राइट में रखनी है। उसके बाद यहाँ पे आप टाइटल कंटेनर मिनिमम हाइट को यहाँ से चेंज कर सकते हैं कि उसका मिनिमम हाइट कितना होना चाहिए। यहाँ से आप टाइटल के एलिमेंट्स को चेंज कर सकते हैं, इसे आप हाइड और विजिबल कर सकते हैं। जैसे कि ब्रीड कम्स आपका शो होना चाहिए या नहीं पेज के ऊपर। जैसे कि आप ब्लॉग पेज के ऊपर जाते हैं तो वहाँ पे ब्रीड कम्स शो होता है होम स्लैश ब्लॉग, ओके, तो वो ब्रीड कम्स आप शो करना चाहते हैं या नहीं। उसके साथ ही साथ आप यहाँ पे टाइटल शो करना चाहते हैं नहीं, तो ऑब्वियसली आपको पेज का टाइटल तो शो करना होगा। उसके बाद आप यहाँ पे मेटा का भी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कि मेटा की विजिबिलिटी आप रखना चाहते हैं या नहीं। तो जैसे आप कोई भी पेज ओपन करते हैं तो वहाँ पे मेटा अगर शो करेगा तो वहाँ पे आपकी एडमिन का डिटेल्स शो होगा, जैसे कि आपका जो एडमिन नेम है वो नेम वहाँ पे शो हो जाएगा। तो ऑब्वियसली उसे आपने यहाँ पे इनविजिबल करके रखनी है, यानी कि हाइड करके रखनी है। उसके बाद यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पेज का लेआउट जो मिलेगा कि नॉर्मल, नैरो, फुल विथ, इसे आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। लेफ्ट साइड में आपने साइड बार रखनी है, राइट साइड में आपने साइड बार रखनी है पेज के ऊपर, वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। पेज की डिफ़ॉल्ट साइड बार क्या होगी, तो side bar one, side bar two, उसे आप चूज़ कर सकते हैं। और side bar one, side bar two को आप कस्टमाइज़र के अंदर जाने के उसे आप चेंज कर सकते हैं कि उसके अंदर कौन-कौन से ऐसे विडजेट होंगे। ओके, इसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ next single post layout. Single post layout के अंदर भी आपको कुछ इसी तरीके के कस्टमाइजेशन का फीचर मिलेगा। Bread crumbs, category, title, meta, excerpt, ये आप शो करना चाहते हैं या नहीं अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। उसकी टाइटल की अलाइनमेंट आप यहाँ से रख सकते हैं, उसका लेआउट आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं।
ओके, पोस्ट का डिफ़ॉल्ट लेआउट क्या हो वो आप यहाँ से रख सकते हैं। साइड बार कौन सा रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। कंटेंट की वर्टिकल पैडिंग क्या होगी वो आप यहाँ से रख सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ओके, फीचर्ड इमेज आप किस तरीके से रखना चाहते हैं, कहाँ पे शो करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। फीचर्ड इमेज के अंदर अगर आप कैप्शन वगैरह लगाना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे तो आप इमेज के अंदर एक कैप्शन लगा सकते हैं जिसे जिसमें हम क्रेडिट वगैरह देते हैं। जैसे कि आपने कोई प्रीमियम इमेज अपनी वेबसाइट के ऊपर यूज़ किया, अपने ब्लॉग के अंदर यूज़ किया, तो उसके अंदर आपको कैप्शन लगानी ज़रूरी होती है, नहीं तो कॉपीराइट का स्ट्राइक आपके साइट के ऊपर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे शो पोस्ट टैग्स, पोस्ट के अंदर जो टैग्स होते हैं वो आप शो करना चाहते हैं या नहीं पोस्ट पेज के ऊपर। Show footer area in box mode आप यहाँ से इनेबल कर देंगे तो फुटर का जो एरिया होगा वो बॉक्स मोड में शो होगा। Okay, show post author box, यानी कि ऑथर बॉक्स आप अलग से रखना चाहते हैं जिसमें कि ऑथर का नेम हो, उसे आप बॉक्स के अंदर रखना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे। शो पोस्ट नेविगेशन, आप यहाँ से इसको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। शो रिलेटेड पोस्ट, आप यहाँ से रिलेटेड पोस्ट जो भी आपके ब्लॉग के एंड में रिलेटेड पोस्ट होंगे उसे आप दिखाना चाहते हैं या नहीं वो आप यहाँ से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। और रिलेटेड पोस्ट का कॉलम कितना हो वो भी आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे दो कॉलम के अंदर दिखाएंगे, दो कॉलम के अंदर ऑब्वियसली आपको छः पोस्ट या आठ पोस्ट दिख जाएंगे। उसके बाद comment शो करना चाहते हैं या नहीं, तो comment ऑब्वियसली हम शो करना चाहते हैं तो हम इसे इनेबल कर देंगे। उसके बाद आपको आर्काइव लेआउट के अंदर आनी है तो आर्काइव लेआउट के अंदर भी आपको कुछ उसी प्रकार के ऑप्शंस मिलेंगे जिसे आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे लैंडिंग पेज लेआउट, वहाँ भी आपको कुछ इसी तरीके का ऑप्शन मिलेगा। लैंडिंग पेज का आर्काइव, वहाँ भी आपको इसी तरीके का फीचर मिलेगा। अब हम आ जाते हैं यहाँ सर्च रिजल्ट के अंदर, तो सर्च रिजल्ट के अंदर भी आपको सेम वही फीचर्स मिलेंगे जिसके अंदर आप अपने लेआउट वगैरह को सेट करेंगे। अब हम यहाँ आते हैं साइट आइडेंटिटी के अंदर, तो साइट आइडेंटिटी के अंदर हमें यहाँ पे अपनी साइट के आइकन को चेंज करनी है या इसे हमें रिमूव करनी है, वो हम यहाँ से कर सकते हैं। मेन्यूज़ के अंदर आएंगे, अब यहाँ से हम अपनी नेविगेशन सिस्टम को, इसके अंदर जो भी मेन्यूज़ है उसे हम यहाँ से कस्टमाइज़ कर पाएंगे। अब इसके अंदर हम मेन्यूज़ क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे अबाउट इस मेन्यू को हम ओपन करेंगे तो इसके अंदर यहाँ पे चार नेविगेशन का पेजेस लगे हुए हैं, टर्म्स, प्राइवेसी पॉलिसी, सिक्योरिटी और सपोर्ट। इसे हमने डिलीट करनी है तो हम यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसे हमने एडिट करनी है तो हम यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं। जैसे कि हम इस पेज को यहाँ से रिमूव कर देंगे और दूसरा पेज हम लगाना चाहते हैं तो ऐड आइटम्स के ऊपर हम जाएंगे और यहाँ से दूसरे पेज को हम ऐड कर सकते हैं। जैसे कि हमें यहाँ पे बुक्स इस पेज को लेनी है तो हम यहाँ से बुक्स को ले लेंगे। इसको हमने ड्रैग करके अगर ऊपर रखनी है तो हम यहाँ से ऊपर रख सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से बाय डिफ़ॉल्ट इसका लोकेशन भी सेट कर सकते हैं कि ये जो मेन्यू है वो कौन से लोकेशन पे शो होगी। अदरवाइज़ आप इसे यहाँ पे ब्लैंक रहने दें ताकि अपने अकॉर्डिंग वहाँ विजेट के अंदर जा कर के आप किसी भी प्राइमरी मेन्यू को या सेकेंडरी मेन्यू को वहाँ पे रख सकें, लगा सकें। हम यहाँ होम पेज सेटिंग के अंदर आएंगे। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ सेट करनी है कि आपका जो होम पेज हो वो स्टैटिक पेज हो या आपका लेटेस्ट पोस्ट वहाँ पे शो हो। तो अगर आपका एक बिजनेस वेबसाइट है तो आपने स्टैटिक पेज रखनी है। ओके, अगर आपका ब्लॉग है तो आपने यहाँ पे चूज़ करनी है योर लेटेस्ट पोस्ट, ताकि जो भी लेटेस्ट पोस्ट आप वहाँ पे पोस्ट करें अपने ब्लॉग के ऊपर वो आपके होम पेज के ऊपर शो होगा। ओके, उसके बाद यहाँ पे कुछ एडिशनल फीचर मिलेंगे, जैसे कि एडिशनल सीएसएस वगैरह लगाने का। तो इसे अगर आपको सीएसएस वगैरह या कोडिंग की नॉलेज है तो ही आप इस ऑप्शन को ओपन करें और इसे यूज़ करें, अदरवाइज़ आपने इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। उसके बाद यहाँ पे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का ऑप्शन आएगा, जिसके अंदर आप अपने थीम सेटिंग्स को इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप इसके सारे सेटिंग्स को रीसेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस मिलने वाले हैं आपको इस kadence theme के अंदर, जिसके अकॉर्डिंग आप भी अपनी वेबसाइट को impressive, user friendly, SEO friendly और ऑब्वियसली एडसेंस फ्रेंडली भी बना सकते हैं। तो आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपने समझ लिया होगा कि अगर आप kadence theme को फ्री में यूज़ करना चाहते हैं तो कौन-कौन से फीचर्स मिलेंगे आपको, कौन-कौन से कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस मिलेंगे, जिसके अकॉर्डिंग आप भी अपनी वेबसाइट को कस्टमाइज़ करके प्रोफेशनल वेबसाइट बना सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और अपने उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जो कि अपना एक नया वेबसाइट शुरू करना चाहते हैं, जिन्हें पता लगे कि आप फ्री थीम्स का भी यूज़ करके एक प्रोफेशनल वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।